गर्मियों के दिन में पैरों में जलन का होना एक आमसी बात है धीरे धीरे बढ़ते हुए ये जलन इतनी भैंकर रूप धारण कर लेती है कि पीडित अपने पैरों पर खड़ा तक नहीं हो पाता जब किसी व्यक्ति के पैरों में जलन होने लगती है तो इसके पैरों का रक्त प्रवा कम हो जाता है साथी इसके होने का मुख्य कारण पैरों की नसों का कमजोर होना होता है तलवो की जलन दूर करने के उपाए अधरक तलवो की जलन को दूर करने के लिए एक कटोरी में थोड़ा सा जैतुन और नारिल का तेल मिला कर गरम करें और जब ये थोड़ा थंडा हो जाए तो इसमें अपने पैरों, एडियों और तलवों की अच्छी तरह से मालिश करें थंडा पानी पैरों में होने वाली जलन को दूर करने के लिए थंडे पानी को काफी उपयोगी माना जाता है एक बाल्टी या टब में पानी भर ले और उसमें अपने पैरों को कुछ देर तक डाल कर रखें गुलाब जल थोड़ा चंदन का पाउडर ले और उसमें थोड़ा गुलाब जल मिला कर एक लेप तयार करें उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा शुद्ध देसी घी भी मिलाएं और अपने पैरों पर मलें हल्दी हल्दी का इस्तवाल करने के लिए आपको एक गिलास पानी में एक से डेड़ चम्मच हल्दी मिलाकर लेनी चाहिए अगर आप इस उपाय को दिन में दो बार अपनाते हैं तो आपको अधिक लाप मिलता है आप चाहें तो इसका पेस्ट बनाकर उसे तलबों की मालिश भी कर सकते हैं सेंधा नमक सेंधा नमक में मेगनीशियम नाम का तत्व पाया जाता है जो सूजन और दर्द को कम करने के लिए उत्तम होता है इसलिए आप भी एक टप गुनगुने पानी में करीब आधा कप सेंधा नमक मिलाएं और उसमें 10-15 मिनिट तक पेरों को डाल कर सिकाई करें आप इस उपाय को नियमित रूप से कुछ दिनों तक अपनाएं आपको निश्चत रूप से आराम मिलेगा मलाई आप 10-15 ग्राम मलाई लें और उसमें 2-3 नीम्बू की बूदे डाल लें और एक लेप तयार करें इस लेप को आप रात को सोते वक्त अपने पेरों पर लगाएं और अगले दिन सुभा उठकर इसे ठंडे पानी से धोलें इससे ना तो आपकी एडिया फटती हैं और नहीं उनमें दर्द की संभावना रहती है जैतुन का तेल तलवों में दर्द का एक कारण उनका सख्त होना भी होता है इस अवस्था में आप अपने पेरों और तलवों की ओलिव ओईल से मालिश करें इससे तवचा नर्म और मुलायम होती है साथ ही आपको तलवों के दर्द वजलन से भी छुटकारा मिलता है तिलका तेल तिलका तेल पेरों की मालिश के लिए सर्वोत्तम माना जाता है इससे मालिश करने के बाद आप अपने पेरों को थोड़ी देर गुन-गुने पानी में भी अवश्य डालने इसके कई फायदे होते हैं जैसे कि तलवे नर्म बने रहते हैं पेरों में नमी रहती है, उच्छ रक्त चाप में आराम मिलता है, रक्त शरकरा नियंतरित रहती है और रिदय रोगों में भी आराम मिलता है घिया घिया का इस्तिमाल भी आप तल्बों की जलन दूर करने के लिए कर सकते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि घिया की तासीर ठंडी होती है और इसमें विटमिन B भी पाया जाता है जो पैरों की नसों को मजबूती दियता है सरसो का तो शायद नाम ही काफी होना चाहिए क्योंकि ये हर समस्या का समाधान माना जाता है तलवों की जलन को दूर करने के लिए आप इसका इस्तमाल कर सकते हो और इसके लिए आपको बस दो गिलास गरम पानी में एक चमच सरसो का तेल मिलाना है इसके बाद आप इस पानी को एक कटोरे में डाले और करीब दो मिनिट तक अपने पैरों को इसमें रखना चाहिए बाद में आप अपने पैरों को ठंडे पानी से साफ कर ले हुआ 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 Χाहिए